Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, मैं हूं arun singh। हम पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी और आज हम बात करने वाले हैं पृथ्वी की गतियों के बारे में। पृथ्वी की गतियां, देखो आपका चाहे दिन रात हो, चाहे आपका साल हो, महीने हो, ये सब क्यों चलता है? क्योंकि आपकी पृथ्वी की गति चलती है। ठीक है, अब पृथ्वी की गतियों में तो पहली बात जब हम बात करें कि नीला ग्रह कहा जाता है, आपको पता है क्यों? क्योंकि जिसमें जल की मात्रा लगभग लगभग इकहत्तर प्रतिशत है, है ना, और वहीं आपका जो स्थल भाग है मात्र कितना है, उनतीस प्रतिशत है। तो इस वजह से ये नीला ग्रह के तौर पे हमें दिखाई देता है। पृथ्वी को अंतरिक्ष से देखने पर नीले रंग का दिखाई देता है, इसका कारण पृथ्वी के चारों ओर स्थित वायुमंडल है, है ना। क्योंकि अगर आपको पता है कि अगर वायुमंडल नहीं हो तो हमें कैसा दिखाई देगी पृथ्वी? हमें बिल्कुल ब्लैक कलर की दिखाई देगी, जहां सूर्य का प्रकाश नहीं होगा, है ना, और वैसे सामान्य स्थिति में दिखाई देगी। तो पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल पाए जाने वाले धूल के कणों के कारण प्रकाश प्रकीर्णन की घटना होती है। इस कारण पृथ्वी नीले रंग की दिखाई देती है। आकाश हमें नीला दिखाई देता है, क्यों? क्योंकि प्रकाश के प्रकीर्णन की वजह से। अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? काला, है ना। जब हम रात को देखते हैं, जब बिल्कुल आसमान साफ होता है, और आसमान साफ होने का मतलब क्या है कि वायुमंडल के अंदर धूल के कण बहुत कम हैं। इससे क्या होगा? प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होगा। तो हमें अंतरिक्ष कैसा दिखाई देता है, आसमान कैसा दिखाई देता है रात को? काला। इसी तरीके से अंतरिक्ष यात्री को जो आकाश है वहां पे कैसा दिखाई देगा? वो काला दिखाई देगा। उसका कारण एक ये भी है कि वहां पे वायुमंडल नहीं है, तो वहां पे प्रकीर्णन नहीं होगा। प्रकीर्णन नहीं होगा तो वहां पे सारी चीजें मैक्सिमम काली दिखाई देती हैं, या फिर चमकती हुई जो खगोलीय पिंड है वो चमकते हुए दिखाई देते हैं। यदि पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल नहीं होता तो अंतरिक्ष यात्री को पृथ्वी कैसी दिखाई देती? तो वो काले रंग की आपको दिखाई देती। पृथ्वी को जैविक ग्रह की संज्ञा दी गई है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जीवन है। और गोल्डीलॉक्स जोन में ये स्थित है। गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है? गोल्डीलॉक्स जोन वो जगह है एक तारे से एक ऐसी दूरी जहां पे ये आपका कोई स्टार है और स्टार से कोई प्लेनेट या फिर कोई और खगोलीय पिंड इतनी दूरी पर स्थित हो कि वहां ना तो ज़्यादा टेम्परेचर हो ना कम टेम्परेचर हो, मतलब एक मीडियम सा टेम्परेचर वहां पे हो, एक जीवन के लिए आवश्यक। अब मान लो 5000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहा तो ऐसी जगह पे कोई जीव कैसे सर्वाइव करेगा, है ना, या फिर माइनस टू सेवेंटी थ्री परम शून्य ताप एब्सोल्यूट ज़ीरो टेम्परेचर हो तो वहाँ पे कैसे जीवन संभव होगा? तो ये दोनों ही अनुकूलतम परिस्थितियाँ तो नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा बीच में एक टेम्परेचर हो सकता है जहाँ पे जीवन संभव होता है। और हमारा जो पृथ्वी है वो स्टार से इतनी दूरी पे स्थित है कि वहाँ का जो टेम्परेचर है वो कैसा है, वो एक नॉर्मल या कहें एवरेज टेम्परेचर है जो कि जीवन के लिए अनुकूल माना जाता है। और इस जोन को जहाँ पे टेम्परेचर नॉर्मल हो सकता है, क्योंकि स्टार से ज़्यादा दूर होने पर क्या होगा, ग्रह जो होगा, प्लेनेट होगा या खगोलीय पिंड होगा, वो ज़्यादा ठंडा होगा, क्योंकि किसी भी सोलर सिस्टम की, जहाँ पे सोलर सिस्टम कहें या कोई भी स्टार सिस्टम कहें, तो वहाँ से उनके जो प्लेनेट्स हैं उनको जो एनर्जी मिल रही है, जो टेम्परेचर के फॉर्मेट में या किसी अन्य फॉर्मेट में, तो वो जितना ज़्यादा दूर होगा उतनी कम एनर्जी मिलेगी। तो ऐसी स्थिति में वहाँ का टेम्परेचर जो ज़्यादा दूरी पे होंगे वहाँ पे बहुत कम हो जाएगा, और जो बहुत ज़्यादा करीब होंगे उनमें बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो हमें क्या चाहिए, बिल्कुल बीच का सा टेम्परेचर चाहिए, तो वो इनकी मध्य बीच में, मध्य दूरी पर स्थित होगा। तो ऐसी इसी स्थिति को हम क्या बोलते हैं, गोल्डी लॉक जोन। और हमारी जो पृथ्वी है वो गोल्डी लॉक जोन में स्थित है और इसी वजह से यहाँ पर जीवन संभव है। तो किसी तारे या सूर्य से अनुकूलतम दूरी पर वह स्थिति ग्रह जहाँ जीवन संभव होता है उसको क्या कहा जाता है, गोल्डी लॉक्स जोन कहा जाता है। सूर्य से दूरी के आधार पर पृथ्वी का सौरमंडल तीसरा ग्रह है। कौन सा? तीसरा ग्रह। कौन सा है पहला? बुध, शुक्र, फिर पृथ्वी है आपका, फिर मंगल है आपका। देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा जाता है सबसे, वैसे तो सामान्य तौर पे कोई विशेष क्वेश्चन यहाँ पे नहीं देखा जाता इस स्तर पे, लेकिन फिर भी एक तो इसके बारे में शुद्ध ग्रह पट्टी के बारे में पूछा जाता है। तो किन ग्रहों के बीच में स्थित है? तो ये मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में स्थित है। ये किसके बीच में स्थित है? मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में स्थित है। दूसरी बात पूछी जाती है पृथ्वी कौन से नंबर का ग्रह है? तो बच्चों पृथ्वी सूर्य से तीसरे नंबर का ग्रह है। पहले नंबर पे आपका बुध है और दूसरे नंबर पे आपका शुक्र है और तीसरे नंबर पे आपका पृथ्वी है। फिर ये जो हैं, ये जो चार ग्रह हैं, इनको क्या कहा जाता है? आंतरिक ग्रह कहा जाता है, आंतरिक ग्रह कहा जाता है। और इनको बाह्य ग्रह के नाम से हम इनको जानते हैं। ठीक है बच्चों, अच्छा आगे देखें, अगर आकार की दृष्टि से देखा जाए तो इनकी जो पृथ्वी है वो सौरमंडल का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। बात करें पृथ्वी की आकृति के बारे में तो पृथ्वी की जो आकृति है, पृथ्वी की आकृति जो है वो कैसी है? वो गोलाभ है। वो कैसी है? वो गोलाभ आकृति का है। गोलाभ आकृति का मतलब क्या होता है? देखो जब राउंड शेप की बात करें तो हमारी जो पृथ्वी है वो कम्प्लीटली वृत्त जैसी नहीं है, वो क्या है, जो आपके ध्रुवीय क्षेत्र हैं वहाँ से थोड़ी सी चपटी है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका अगर ये वाला, आपको पता है ना कि सरकमफेरेंस यानी जो परिधि होती है वो इसकी छोटी होगी ध्रुवीय क्षेत्र की, जबकि आपकी विषुवत रेखा की जो परिधि है वो अगर हम ऐसे नापें तो वो कैसी होगी, वो बड़ी होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ से पृथ्वी कैसी है आपकी, हल्की सी चपटी है। घूर्णन गति के कारण यहाँ से कैसी हो गई है, वो चपटी हो गई है और यहाँ से इसका साइज थोड़ा सा बड़ा है। तो इसी वजह से विषुवतीय जो परिधि का जो प्रभाव है वो ज़्यादा बड़ा है। या फिर कहें कि ये क्षेत्र, इसका जो व्यास अगर यहाँ से नापा जाए, अगर इसके व्यास को यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पे कैसा है, व्यास इसका बड़ा है। ठीक है, व्यास क्या होता है, इसको बीच में से एक लाइन से अगर जोड़ा जाए तो, है ना, तो ये व्यास बड़ा है जबकि ये वाला छोटा है। ये वाला जो ध्रुवीय व्यास है वो छोटा होता है और विषुवतीय व्यास जो होता है, विषुवतीय क्षेत्र का जो व्यास है वो बड़ा होता है। तो यही स्थिति क्या कहलाती है, गोलाब कहलाती है। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, जियोइड। आगे देखें, पृथ्वी भूमध्य रेखा या बीच में से चौड़ी तथा ध्रुवों की ओर चपटी होती है, इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। और पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास क्या होता है, ध्रुवीय व्यास 12,714 किलोमीटर है, जबकि भूमध्य रेखीय व्यास या फिर विषुवतीय रेखीय व्यास जो है 12,756 किलोमीटर है। यानी आप देख सकते हैं इसमें काफी किलोमीटर्स का डिफरेंस है। कितने किलोमीटर्स का डिफरेंस है इसमें, लगभग लगभग आपके 42 किलोमीटर्स का डिफरेंस इसमें देखने को आपको मिलता है। भूमध्य रेखीय परिधि की बात करें, भूमध्य रेखीय परिधि की बात करें तो आपको कितना है, चालीस हजार और पिचहत्तर किलोमीटर बड़ा है ये भूमध्य रेखीय परिधि, जबकि ध्रुवीय परिधि इससे काफ़ी कम है और इससे कितनी कम है, ये आपकी 67 किलोमीटर कम है। ये कितना कम है, ये 67 किलोमीटर कम है, यानी चालीस हजार आठ किलोमीटर ध्रुवीय परिधि आपकी देखने को मिलती है, है ना। ये कितना कम है, ये आपका लगभग 42 किलोमीटर आपका ध्रुवीय व्यास से ज़्यादा है, है ना, ध्रुवीय व्यास से ये ज़्यादा है। चलिए आगे देखें, बात करें पृथ्वी की गतियों के बारे में। पृथ्वी की गतियां बच्चों, जो पृथ्वी की गतियों के बारे में जब बात करें, जो कि इसका मुख्य टॉपिक है, तो यहाँ पे पृथ्वी की गतियों को मुख्य तौर पे तीन भागों में विभक्त किया गया है। एक तो खगोलीय गति, एक भूगर्भीय गति, एक भू आकृतिक गति। खगोलीय गति क्या है? जब आपके सूर्य के चारों ओर आपकी पृथ्वी परिक्रमा करे या फिर आपके अक्ष पे घूमे, है ना, ये दोनों ही गतियाँ क्या हैं, इसकी खगोलीय गति हैं। जो अपने अक्ष पे घूमती है उसको हम क्या बोलते हैं, घूर्णन गति, जिसकी वजह से क्या होते हैं, दिन रात होते हैं। और जो परिक्रमण गति होती है, यानी सूर्य की जो परिक्रमा करती है, उसकी वजह से क्या होता है, आपका वर्ष होता है, एक साल होता है, जिसकी वजह से आपके मौसम बदलते हैं। भूगर्भीय गति क्या है, क्रस्ट, मेंटल, क्रोड, इनका जो आंतरिक बदलाव है, जिसकी वजह से भूगर्भीय गति होती है, जिससे कई बार भूकंप, ज्वालामुखी आ जाते हैं। आपकी क्रोड रेगुलर घूमती है, जिसकी वजह से आपका क्या है, मैग्नेटिक फील्ड जन्म लेता है, यानी ध्रुव, ध्रुवीय जो व्यवस्था है वो कैसे बनती है, वो भूगर्भीय गति की वजह से ही बनती है। फिर भूआकृतिक गति, जो अंतर्जात और बहिर्जात गतियां हैं, वो भूआकृतिक गतियों में आते हैं। तो ये अलग-अलग प्रकार की गतियां हैं। इनमें हम जो बात करेंगे मुख्य तौर पे वो खगोलीय गतियों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यही आपके किसमें है, सिलेबस में। बात करते हैं पृथ्वी की घूर्णन गति के बारे में। पृथ्वी की जो घूर्णन गति है उसी की वजह से क्या होता है, आपका दिन रात होता है। अच्छा, परिभ्रमण गति भी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं, परिभ्रमण गति भी इसको कहा जाता है। तो देखो, परिक्रमण गति और परिभ्रमण गति, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि परिक्रमण गति परिक्रमा से संबंधित है, यानी जो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा जो आपकी पृथ्वी करती है उससे संबंधित है ये, है ना। तो ये आपकी परिक्रमण गति है, लेकिन जब वो अपने अक्ष पे घूमती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, परिभ्रमण गति बोलते हैं। क्या बोलते हैं, परिभ्रमण गति बोलते हैं बच्चों। इस चीज को विशेष तौर पे ध्यान रखिएगा। परिक्रमण गति चारों तरफ होती है, जबकि ये परिक्रम, ये आपकी क्या है, ये परिभ्रमण गति है, और ये जो चारों तरफ घूम रहे हैं इसको क्या बोलेंगे, परिक्रमण गति बोलते हैं। ठीक है, आगे देखें, जब पृथ्वी अपने अक्ष के सापेक्ष पश्चिम से पूर्व दिशा में घूमती है, आपकी पृथ्वी कैसे घूमती है अपने अक्ष के सापेक्ष, पश्चिम से पूर्व दिशा की तरफ घूमती है, तभी तो हमें जो सूर्य है वो पूर्व से पश्चिम की तरफ जाता हुआ दिखाई देता है। इस चीज को विशेष तौर पे ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आया हुआ है और ये पूछ लिया जाता है कि जो आपकी सापेक्ष पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमती है आपकी पृथ्वी, है ना, अपने अक्ष के सापेक्ष कैसे घूमती है, पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है। और बच्चे क्या कर देते हैं, पूर्व से पश्चिम कर देते हैं, क्योंकि उनको सूर्य की स्थिति को देखकर वो क्या कर देते हैं, पूर्व से पश्चिम, लेकिन ऐसा नहीं है, पश्चिम से पूर्व घूमती है, तभी तो हमें सूर्य पूर्व से उगता हुआ दिखाई देता है, है ना। तो घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में आपकी जो है पृथ्वी चलती है, यानी एंटी क्लॉकवाइज, यानी वामावर्त, ठीक है। और इसी को हम क्या कहते हैं, पृथ्वी की घूर्णन गति कहते हैं। एक्सिस क्या होता है, एक्सिस आप जानते हैं, जैसे आपका ये आपका क्या है, ये पृथ्वी है और इसके ये ध्रुव हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, और इनको बीच में से एक ऐसा लंबा सा डंडा लगा दिया जाए और फिर उसके चारों तरफ घुमाया जाए, तो ये जो डंडा है इसी को हम क्या बोलेंगे, इसी को हम अक्ष बोलेंगे, इसी को हम एक्सिस बोलेंगे, है ना, अक्ष या एक्सिस। उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिण ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा, अब ये डंडा रियल में तो इतना बड़ा ना तो संभव है ना लाया जा सकता है, तो ये केवल काल्पनिक रेखा है, है ना। इसको पृथ्वी के केंद्र से गुजारते हैं और इसी वजह से ये क्या कहलाता है, अक्ष कहलाती है। भूमध्य रेखा पर पृथ्वी की घूर्णन गति सर्वाधिक होती है। अब जब आप किसी बॉल को घुमाएंगे अपनी एक डंडी से तो क्या होगा, यहाँ पे गति सबसे ज्यादा होगी, यहाँ की चीजें सबसे ज्यादा तेजी से मूव करेंगी और यहाँ पे क्या इतना सा चक्कर काटेगा। इसी तरह जितना जितना ऊपर की तरफ बढ़ते जाओगे, जितना ध्रुवों की तरफ आप बढ़ते जाओगे, वैसे वैसे आपकी क्या होगी, घूर्णन गति जो है उस कम होती चली जाएगी। तो भूमध्य रेखा पर जो पृथ्वी की घूर्णन गति है वो कितनी है, एक हजार छह सौ सड़सठ किलोमीटर पर आवर है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर घूर्णन गति के मान में क्या आती है, कमी आती है, और ध्रुवों पर घूर्णन गति का मान न्यूनतम होता है और शून्य होता है। बिल्कुल आपका जो ध्रुवीय क्षेत्र है यहाँ पे क्या होगा, आपकी जो घूर्णन गति है वो शून्य हो जाती है। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं। पृथ्वी का जो घूर्णन काल है वो कितना है, तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड, यानी पूरे की पूरे चौबीस घंटे में आपका एक दिन नहीं होता है, वो तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में ही आपकी पृथ्वी का जो घूर्णन काल है वो पूरा हो जाता है। और इस कारण ही क्या होता है, पृथ्वी पर दिन रात बनते हैं, पृथ्वी पर दिन रात बनते हैं, और इसी वजह से इसको पृथ्वी की दैनिक गति भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, दैनिक गति भी कहा जाता है, यानी एक दिन की गति है ना, जिसकी वजह से दिन रात बनते हैं, उसको क्या कहा जाता है, घूर्णन गति, दैनिक गति या फिर परिभ्रमण गति। ठीक है बच्चों, घूर्णन गति या फिर परिभ्रमण गति, ये इन नामों से हम इसको जानते हैं। ठीक है बच्चों, आगे देखें, सौर दिवस की बात करते हैं। सूर्य के सापेक्ष पृथ्वी को अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगा समय कितना है, चौबीस घंटे। और सूर्य का किसी निश्चित मध्यमान रेखा के ऊपर से दो बार गुजरने की अवधि भी सौर दिवस कहलाएगा। क्या कहलाएगा, सौर दिवस कहलाएगा। फिर बात करें नक्षत्र दिवस की, तो नक्षत्र दिवस नक्षत्र से संबंधित है। किसी नक्षत्र के सापेक्ष पृथ्वी का अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगा समय क्या कहलाता है, नक्षत्र दिवस कहलाता है। और इसका समय काल भी कितना है, तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड ही है। ठीक है, ये समझ गए होंगे आपको। तो नक्षत्र दिवस क्या है, किसी नक्षत्र के सापेक्ष पृथ्वी की जो अक्ष पे गति है वो।
और जो आपका जो दैनिक गति है, जो घूर्णन गति है, उसके लिए परिभाषित करें तो वो क्या है, वो सूर्य के सापेक्ष है आपके। ठीक है बच्चों, आगे देखें। किसी नक्षत्र का एक मध्यमान रेखा के ऊपर से दो बार लगातार गुजरने के बीच की अवधि को भी हम क्या कहते हैं, नक्षत्र दिवस कहेंगे। सौर दिवस की अवधि नक्षत्र दिवस की तुलना में तीन मिनट और छप्पन सेकंड अधिक है। कितनी है? तीन मिनट और छप्पन सेकंड अधिक है। ठीक है, बात करते हैं, देखो यहाँ पे क्या है, ये आपकी पृथ्वी है। ये पृथ्वी आपके, देखो आप मान लो यहाँ पे खड़े हैं और सूर्य आपको दिखाई दे रहा है, तो क्या होगा, जब ये पूरा रोटेट करके आएगी तो आपको एक रोटेशन पूरा होगा, फिर से आपको ये दिखाई देने लगेगा। सेम कंडीशन यहाँ पे होती है कि आपकी जो पृथ्वी है वो नक्षत्र जब घूमती है तो मान लीजिए आपके सामने बिल्कुल स्पष्ट रूप से यहाँ पे नक्षत्र दिखाई दे रहा है, लेकिन जब ये पूरा एक पूरा चक्कर लगा के आती है तो फिर से यहाँ पे वही लोकेशन हमें दिखाई देगी। तो फिर बात करते हैं गुरुत्वाकर्षण बल की। तो गुरुत्वाकर्षण बल, अपकेंद्रीय बल, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इनको समझने से हमें बहुत सारी गतियों के बारे में ही नहीं बल्कि भौगोलिक की जो गतिविधियाँ हैं, चाहे वो आपके ज्वार हो गए, है ना, चाहे वो आपके मानसून परिवर्तन हो गए, चाहे तो इन चीज़ों के बारे में हमें जानकारी मिलती है। अब गुरुत्वाकर्षण बल तो हम जानते हैं कि गुरुत्वाकर्षण कोई भी भारी चीज़ होती है जो भी दुनिया में होती है वो सारी की सारी क्या रखती हैं, ग्रेविटेशन फोर्स रखती हैं। या जो आपका गुरुत्वाकर्षण बल है वो एक यूनिवर्सल फोर्स है, है ना। तो दुनिया की हर एक चीज़ में ग्रेविटेशन होता है, बड़ी चीज़ों में ज़्यादा होता है, छोटी चीज़ों में कम होता है, है ना। तो आपका पृथ्वी का ये ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, तो ये क्या करता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, ये अपनी तरफ चीज़ों को खींचता है। फिर अपकेंद्रीय बल क्या है, अब आपकी किसी भी चीज़ को आप जोर जोर से घुमाइए, मान लीजिए आप एक पत्थर को धागे में बांधकर घुमाइए तो उसकी जो गति होगी वो ऐसी होगी, है ना। और आप यहाँ से घुमा रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि अगर आप इसको छोड़ दें तो ये क्या हो जाएगा, भाग जाएगा, दूर भाग जाएगा। क्यों? क्योंकि अपकेंद्रीय बल के कारण जो केंद्र के विपरीत लगता हो, कब लगेगा, क्योंकि आपने उसको घुमा रहे हैं। तो आपकी पृथ्वी भी तो घूर्णन गति कर रही है ना, पृथ्वी भी तो घूर्णन गति कर रही है, तो ये भी क्या, इसके ऊपर भी क्या लगता है, अपकेंद्रीय बल लगता है। ये चीजों को बाहर की तरफ धकेलता है, ये चीजों को अपनी तरफ धकेलती है, अट्रैक्ट करती है, और ये क्या करती है, ये रिपेल करती है, भगाती है, दूर फेंकती है चीजों को जो पृथ्वी पर स्थित है उनकी। फिर दूसरी बात ये आपको पता ही है कि आपकी जो पृथ्वी है वो अपने अक्ष से साढ़े तेईस डिग्री के एंगल पर झुकी हुई है, है ना।
तो आपका जो अपकेंद्रीय बल है वो कहाँ पे लगेगा? जहाँ सबसे ज्यादा घूर्णन गति होगी। अभी हमने देखा था कि घूर्णन गति सर्वाधिक कहाँ होती है? आपकी भूमध्य रेखा पे होती है। और सबसे कम कहाँ होती है? आपके ध्रुवीय क्षेत्र में होती है। तो आपके ध्रुवीय क्षेत्र में क्या हो जाएगा? जीरो। लेकिन आपका अपकेंद्रीय बल जो है आपके यहाँ पर कहाँ पे? आपकी विषुवत रेखा पे यहाँ पे सर्वाधिक होता है। अपकेंद्रीय बल यहाँ पे क्या होता है? सर्वाधिक होता है। ठीक है, अब देखिए, और आपका अभिकेंद्रीय बल क्या है? अब केंद्रीय बल के तौर पे क्या करेगा? आपका क्रॉड अपनी तरफ खींचेगा, गुरुत्वाकर्षण बल आपकी तरफ लगेगा, है ना, केंद्र की तरफ खींचने वाला बल। फिर अपकेंद्रीय बल के बारे में आगे बात करें तो पृथ्वी की घूर्णन गति के दौरान संतुलन की अवस्था बनाए रखने हेतु केंद्र से बाहर की ओर लगने वाला बल क्या कहलाता है? अपकेंद्रीय बल कहलाता है। ठीक है, अपकेंद्रीय बल कहलाता है। पृथ्वी पर अपकेंद्रीय बल का सर्वाधिक मान कहाँ पे होगा? भूमध्य रेखा पे होगा। क्यों होगा? क्योंकि वहां पे भूमध्य रेखा पर घूर्णन गति का मान सर्वाधिक होता है। फिर न्यूनतम कहाँ होगा? तो पृथ्वी पर अपकेंद्रीय बल का मान न्यूनतम ध्रुव पर होता है, क्योंकि वहां पे घूर्णन गति सबसे कम होती है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अपकेंद्रीय बल के मान में कमी आएगी। क्यों? क्योंकि घूर्णन के मान में कमी आती है, है ना। फिर बात करें आपके अभिकेंद्रीय बल की पृथ्वी के, और वो कौन सा है? आपका ग्रेविटेशनल फोर्स है, वो आपका गुरुत्वाकर्षण है, जिसको सामान्य तौर पे हम यहाँ पे जी के तौर पे फॉर्मेट पे सिद्ध करते हैं। 9.8 मीटर प्रति सेकंड, ऐसा हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, नाइन, है ना। ये क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो पृथ्वी पर वह बल जिसके कारण पृथ्वी किसी भी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है वो क्या कहलाता है? गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है। और इसकी खोज किसने की थी? सर आइजैक न्यूटन के द्वारा की गई थी, जिसको फॉर्मुलेशन के तौर पे हम जानते हैं G equal to G M one M two upon R square. तो ये जो स्थिति है बच्चों, ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, क्योंकि एक ये बहुत यूनिवर्सल, देखो पहली बात तो कुछ यूनिवर्सल फोर्सेस होती हैं दुनिया में, चार ही यूनिवर्सल फोर्सेज हैं, जिसमें से एक है आपका गुरुत्वाकर्षण बल, एक है आपका गुरुत्वाकर्षण बल, और इन बलों के बारे में थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे हम चूंकि गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में ही बात कर रहे हैं तो मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, क्योंकि ये डाइवर्जन हो जाएगा टॉपिक से। तो ये जो आपका गुरुत्वाकर्षण है इसका ये फॉर्मूला है, और ये फॉर्मूला भी कई बार पूछ लिया जाता है। तो G equals to G M one M two upon R square. M one क्या है? आपके किसी भी चीज़ का मास है, मतलब उसका वजन एक तरीके से, है ना, बिना ग्रेविटेशन फोर्स के उसका वजन, और दूसरी चीज का भी वजन जिसके ऊपर फोर्स लग रहा है और जो फोर्स लगा रहा है, इन दोनों का वजन, और आर स्क्वायर उन दोनों के बीच की दूरी, है ना, आर मतलब उन दोनों के बीच की दूरी। और ये एक कांस्टेंट होता है, ये एक स्थिरांक होता है, नियतांक होता है। तो ये क्या है? ये आपका गुरुत्वाकर्षण बल है।
जिसका ये फॉर्मूला है। आर क्या है? आपकी इसके बीच का डिफरेंस या बीच में दूरी, या फिर इसको हम त्रिज्या भी कह सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने देखा। फिर भूमध्य जो आपका ध्रुवीय व्यास है उसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। भूमध्य व्यास, भूमध्य रेखीय जो व्यास है उसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। चलिए आगे देखते हैं। तो भूमध्य रेखा पर घूर्णन गति सर्वाधिक, तो अपकेंद्रीय बल सर्वाधिक, तो गुरुत्वाकर्षण बल न्यूनतम होगा। अपकेंद्रीय बल, देखो आपकी पृथ्वी पे दो बल लग रहे हैं, एक तो अपकेंद्रीय बल जो बाहर की तरफ लग रहा है, वो क्यों लग रहा है? घूर्णन गति की वजह से आपका लग रहा है। दूसरा आपका अभिकेंद्रीय बल लग रहा है, क्यों लग रहा है? गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से लग रहा है, है ना। अब सबसे ज्यादा घूर्णन गति कहाँ पे देखने को मिली? सब आपके अक्ष पर देखने को मिली। अक्ष पे तो आपका बाहर की तरफ बहुत कम है, है ना। गुरुत्वाकर्षण बल यहाँ पे क्या होगा? न्यूनतम है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पे क्या होगा? आपका घूर्णन गति सर्वाधिक होगी, अपकेंद्रीय बल सर्वाधिक होगा, है ना, और गुरुत्वाकर्षण बल न्यूनतम होगा। वहीं पर ध्रुवों की बात करें तो ध्रुवों पर घूर्णन गति न्यूनतम होगी, अपकेंद्रीय बल न्यूनतम होगा, लेकिन गुरुत्वाकर्षण बल आपका सर्वाधिक होगा। यहाँ पे अगर देखा जाए, बहुत माइन्यूटली अगर तरीके से मेजर किया जाए तो यहाँ पे आपका वजन जो है वो आपका बढ़ जाएगा और यहाँ आपका वजन घट जाएगा, क्योंकि आपके ऊपर जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कम और ज़्यादा यहाँ पे होती है। तो आप अगर ध्रुव पे जाकर अपना वजन नापेंगे या फिर विषुवत रेखा पे खड़ा होकर वजन नापेंगे तो उसमें भी आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, है ना। पृथ्वी की घूर्णन गति के प्रभाव के बारे में पढ़ते हैं तो घूर्णन गति की वजह से क्या होता है? दिन रात होती है। पृथ्वी की आकृति कैसी हो गई घूर्णन गति की वजह से? जियोइड हो गई, यानी ध्रुवों पे से चपटी हो गई। फिर कॉरियोलिस बल, जिसके बारे में हमने अभी बात की थी, जब ज्वार भाटे के बारे में बात की थी, जब मानसून के बारे में बात की थी, विशेष तौर पे जब मानसून के बारे में बात की थी तब हमने इसके बारे में विशेष तौर पे बात की थी। कॉरियोलिस बल क्यों होता है? आपकी घूर्णन गति के कारण होता है। ज्वार भाटे की उत्पत्ति भी आपकी इसी की वजह से होती है। महासागरीय जल धाराएं भी इसकी वजह से उत्पत्ति होती है। अब बात करें दिन रात की, तो ये आपको पता है ये प्रदीप्ति वृत्त है। ये कैसा है? इसको क्या बोलते हैं? प्रदीप्ति वृत्त। क्यों? क्योंकि ये आपके दिन और रात को विभक्त करता है। अब जो हिस्सा आपके सूर्य के सामने होता है वहां पे क्या होगा? वहां तो दिन हो जाता है, और जो विपरीत होगा वहां पे क्या होता है? रात हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में इनको जो विभक्त करने वाला जो गोला है, इसी को हम क्या बोलते हैं? प्रदीप्ति वृत्त के नाम से जानते हैं, और ये इंपॉर्टेंट है, है ना। जब पृथ्वी पश्चिम से पूर्व अपने अक्ष पर घूर्णन गति करती है तो सूर्य के जो सम्मुख भाग है उसे दिन तथा शेष भाग पर रात होती है, ठीक है।
पृथ्वी पर दिन तथा रात को विभाजित करने वाला जो वृत्त है उसको क्या कहा जाता है? प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है। पृथ्वी की आकृति की बात करें तो लघ्वक्ष गोलाभ यानी जियोइड यानी भूआभ होती है, यानी आपकी पृथ्वी जो है ध्रुवों पर से थोड़ी सी चपटी होती है और आपकी भूमध्य रेखीय जो क्षेत्र है या फिर विषुवत रेखीय जो क्षेत्र है वो थोड़ा सा उसका व्यास बड़ा होता है, उसकी परिधि भी बड़ी होती है। फिर बात करते हैं तीसरे कोरियोलिस बल के कारण। तो कोरियोलिस बल क्या है? पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण वायु की दिशा में एक विक्षोभ उत्पन्न होता है। अब तेजी से घूमेगा तो उसके ऊपर जो वायुमंडल है वो प्रभावित तो होगा, है ना। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, जो उनके ऊपर जो विक्षोभ क्रिएट होता है, विक्षेप क्रिएट होता है, वो क्या कहलाता है? कोरियोलिस बल कहलाता है। और पृथ्वी की घूर्णन गति से उत्पन्न विक्षेप को उत्पन्न करने वाले बल की जो खोज की थी वो जी जी कोरियोलिस ने की थी, और इसी वजह से इस फोर्स को क्या नाम दिया? कोरियोलिस बल नाम दिया गया था। और कोरियोलिस बल का मान सर्वाधिक कहाँ पे होता है? अब ये बात सोचने की बात है, कोरियोलिस बल का मान सर्वाधिक कहाँ होगा? ध्रुवों पर होगा, और आपका भूमध्य रेखा पर ये मान शून्य होता है। ठीक है, ये मान कैसा होता है? शून्य माना जाता है। ठीक है, आगे देखें, उच्च ज्वार की उत्पत्ति के बारे में बात करते हैं। तो अप्रत्यक्ष या उच्च ज्वार के लिए उत्तरदायी कौन-कौन से होते हैं? तो देखो, आपका अपकेंद्रीय बल और अभिकेंद्रीय बल। अब अपकेंद्रीय बल क्यों क्यों लगता है? अपकेंद्रीय बल जो है वो आपका मुख्य तौर पे तो घूर्णन गति की वजह से लगता है, लेकिन, लेकिन आपका जो सूर्य का ग्रेविटेशनल फोर्स है या फिर चंद्रमा का ग्रेविटेशनल फोर्स है, ये भी तो चीज़ों को अपनी तरफ आकर्षित करता है, तो ये भी आपके अपकेंद्रीय बल में प्लस कर देता है, यानी वो उसमें बढ़ा देता है अपकेंद्रीय बल को, और इसी वजह से आपका ज्वार पैदा होता है, भाटा पैदा होता है। अब ज्वार भाटे के बारे में तो आप जानते ही हैं कि ज्वार भाटा क्या होता है, हम पढ़ चुके हैं, है ना। तो ज्वार भाटा आपके अभि अपकेंद्रीय बल के कारण होता है, जिसका जो मुख्य कारक है वो आपकी घूर्णन गति है, फिर आपके सूर्य और चंद्रमा भी इसके विशेष कारक हो जाते हैं। और आपको पता ही है कि अप्रत्यक्ष उच्च ज्वार के लिए उत्तरदायी इसको माना जाता है अपकेंद्रीय बल को, क्योंकि जहां पे सूर्य और चंद्रमा अपनी तरफ पानी को, आपकी पृथ्वी पर जैसे ये पानी है तो इसको अपनी तरफ अगर खींच रहे हैं सूर्य और चंद्रमा, तो क्या होगा, पृथ्वी अपना संतुलन बनाने के लिए क्या करेगी, अपकेंद्रीय बल की वजह से इसको पानी को इधर खींचती है। तो अगर एक तरफ सूर्य और चंद्रमा अपना अपकेंद्रीय बल की वजह से प्रभाव खींचते हैं, अपकेंद्रीय बल को प्लस कर देते हैं, अपनी तरफ पानी को खींचते हैं, तो इधर क्या करेगा, अपकेंद्रीय बल अपना प्रभाव दिखाएगा। और ये इसी क्षेत्र को, इस कंडीशन में क्या होता है, आपका जो अप्रत्यक्ष उच्च ज्वार क्रिएट होता है। याद रखना इसको अप्रत्यक्ष उच्च ज्वार कहा जाता है और जो सूर्य चंद्र की वजह से होता है उसको क्या बोलते हैं? प्रत्यक्ष उच्च ज्वार की श्रेणी में रखा जाता है। तो अप्रत्यक्ष उच्च ज्वार का जो उत्तरदायी है वो कौन है? आपका अपकेंद्री बल है। और अपकेंद्री बल का कारक कौन है? पृथ्वी की घूर्णन गति है। तो अगर ये कहें कि घूर्णन गति की वजह से पृथ्वी में अप्रत्यक्ष उच्च ज्वार उत्पन्न होता है तो क्या ये गलत होगा? बिल्कुल नहीं होगा बच्चों, ये बिल्कुल सही होगा, है ना। तो ज्वार भाटे की बात हम पहले कर चुके हैं, ये बात हम बोल चुके हैं। तो पृथ्वी के विमुख भाग पर पृथ्वी की घूर्णन गति से उत्पन्न अपकेंद्री बल के कारण अप्रत्यक्ष ज्वार उत्पन्न होता है। और ये आपको कुछ डायग्राम दिया हुआ है, इसके बारे में हम पहले ऑलरेडी बहुत विस्तृत तौर पर चर्चा कर चुके हैं। फिर बात करते हैं सीधे महासागरीय जलधाराओं की उत्पत्ति की। तो महासागरीय जलधाराओं की उत्पत्ति की बात करें तो विषुवतीय रेखा पर महासागरीय जलधाराएं मुख्य तौर पर उत्पन्न होती हैं। जब पृथ्वी पश्चिम से पूर्व दिशा में घूर्णन करती है तो महासागरीय जल पूर्व से पश्चिम दिशा में गतिशील होता है, है ना, जिसे विषुवतीय रेखा महासागरीय धाराओं की उत्पत्ति होती है। और महासागरीय जलराशि पृथ्वी की घूर्णन गति की दिशा में गतिशील होता है। That's the important thing, ठीक है, इसको आप उल्टा मत कर दीजिएगा। जब महासागरीय जल राशि है पृथ्वी की घूर्णन गति की दिशा में यानी पश्चिम से पूर्व की ओर गतिशील होता है तो प्रति विषुवत रेखीय महासागरीय जलधाराओं की उत्पत्ति होती है। तो प्रति विषुवत रेखीय महासागरीय जलधाराओं की उत्पत्ति होती है। तो देखो ये था आपका घूर्णन गति, जिसकी वजह से बहुत सारे लक्षण प्रभाव हमने यहाँ बात की। अब बात करते हैं पृथ्वी की परिक्रमण गति यानी वार्षिक गति के बारे में, जिसकी वजह से आपके साल होता है, जिसकी वजह से आपके मौसम आते हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं। तो आपको ये तो पता है कि वो अपने अक्ष पे घूमती है, लेकिन ये भी तो आपको पता है ना कि सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है आपकी पृथ्वी। और जब सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है तो बिल्कुल गोल चक्कर नहीं लगाती वो, वो बिल्कुल सर्कुलर मोमेंट नहीं करती है, बिल्कुल गोल गोल परिक्रमा नहीं करती है। वो कैसी करती है? दीर्घ वृत्ताकार परिक्रमण करती है। दीर्घ वृत्ताकार क्या होता है? गोल नहीं होता, ऐसा होता है, कुछ ऐसा होता है, है ना। तो ऐसी कंडीशन में क्या हुआ, दीर्घ वृत्ताकार इसकी कक्षा बनती है जिसमें ये परिक्रमा करती है सूर्य के चारों ओर, और इसी को हम क्या कहते हैं, परिक्रमण गति कहा जाता है इसको। अब परिक्रमण गति कैसी होगी? दीर्घ वृत्ताकार पथ में होगी। देखो यहाँ पे जो दो क्वेश्चन बनते हैं, पहली बात तो हमने देखा था कि पृथ्वी की आकृति कैसी है, जियोइड है, भूआभ है, है ना बच्चों। और दूसरा जो इम्पोर्टेंट है, पृथ्वी की जो परिक्रमण गति है वो कैसी है, वो वृत्ताकार ना होकर वो भी कैसी है, दीर्घ वृत्ताकार है, है ना। चलिए देखें आगे।
पृथ्वी की जो परिक्रमण गति है लगभग आपकी कितनी है? एक लाख सात किलोमीटर सात हजार किलोमीटर प्रति घंटा है। जबकि पृथ्वी के परिक्रमण काल कितना है, वो एक परिक्रमा कितने समय में पूरा करती है, तो तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट और छियालीस सेकंड में वो अपना एक पूरा साल पूरा करती है या पूरी एक परिक्रमा पूरी करती है सूरज के चारों तरफ, जिसको हम तीन सौ पैंसठ और एक बटा चार दिन में बांट देते हैं, है ना। और इसी को चार साल में मिला के क्या बना देते हैं, लीप ईयर बना देते हैं और तीन सौ छियासठ दिन का वर्ष मानते हैं। पृथ्वी की परिक्रमण गति का उत्तरदायी कौन है? तो पृथ्वी का जो अक्षीय झुकाव है, एक तो उत्तरदायी कारण क्या है, तो इसमें जो अक्षीय झुकाव है साढ़े तेईस डिग्री और पृथ्वी का कक्षीय झुकाव है जो साढ़े छियासठ डिग्री, तो उसकी वजह से ये जो आ, मौसम में परिवर्तन होता है ये हमें देखने को मिलता है। अगर पृथ्वी पर जो आ, ये झुकाव नहीं होता तो बहुत सारी जगह पे कभी मौसम नहीं बदलता, टेम्परेचर हमेशा एक जैसे रहते और बहुत सारी चीज़ें नहीं होती। तो इसका जो हल्का सा झुकाव है ये मौसम में परिवर्तन और जीवनदायी होता है। ठीक है, परिक्रमण के कारण ऋतु परिवर्तन होता है, सबसे मुख्य बात। वर्ष का बनना इससे होता है, दिन रात की अवधि में अंतर भी आता है। बिल्कुल हमने देखा था कि क्या कंडीशन है जब आपका पृथ्वी से, जो पृथ्वी से हम देखें तो पृथ्वी पे कर्क और मकर रेखा के बारे में हमने पढ़ा था। कर्क और मकर रेखा के बारे में हमने पढ़ा, तो जब सीधी किरणें कर्क पे पड़ती हैं तो क्या होगा, यहाँ पे दिन रात बड़े होते हैं, जब मकर पे पड़ती हैं तो यहाँ पे दिन रात बड़े होते हैं। तो ये क्या है, दिन रात में भी अंतर होता है। अपसौर तथा उपसौर की घटनाएं भी देखने को मिलती हैं। अपसौर क्या है? अपसौर और उपसौर, अपसौर है आपका सूर्य व पृथ्वी की अधिकतम दूरी। जब ये दीर्घ वृत्ताकार, ये आपका सूर्य है, ये आपका पृथ्वी है, तो पृथ्वी की गति ऐसी होती है, यानी दीर्घ वृत्ताकार। तो दीर्घ वृत्ताकार में ये और ये रेडियस अलग-अलग होती हैं, ये डिफरेंस, ये दूरी अलग-अलग होती है। जब ऐसी कंडीशन में हम देखें तो सूर्य पृथ्वी की अधिकतम जब दूरी होती है, यानी ये वाली जो कंडीशन है, इसको हम अपसौर परिस्थिति कहते हैं, अपसौर परिस्थिति कहते हैं। और जब निकटतम होती है तो हम इसे क्या बोलते हैं, इसको हम उपसौर कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, उपसौर की परिस्थिति कहा जाता है इसको। तो इस उपसौर में क्या होगा, सूर्य और पृथ्वी के बीच में कम से कम दूरी होगी, और जो अपसौर की कंडीशन है उसमें सूर्य और पृथ्वी के बीच में ज़्यादा दूरी देखने को मिलती है। ठीक है, तो पृथ्वी पे जो अपसौर की घटना है 14.70 करोड़ किलोमीटर, यानी 3 जून को यहाँ पर देखने को मिली थी। कब? जब आपका उपसौर था, यानी पृथ्वी और इसकी जो दूरी थी वो कम हो गई थी।
जो आपकी कम हो गई थी तब इतना था। लेकिन जब ये दूरी पर स्थित था, यानी अपसौर की घटना जब घटी, तो यह कब घटी? आपकी 4 जुलाई को देखने को मिलती है, यह हर साल में देखने को मिलती है। तो उस वक्त आपकी पृथ्वी की जो स्थिति थी वो 15.21 करोड़ करोड़ किलोमीटर दूर थी। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस यहाँ देखने को मिल रहा है, यहाँ लाखों किलोमीटर्स में इसका डिफरेंस देखने को मिल रहा है। और यही क्या है, उपसौर और अपसौर की घटना कहलाती है। तो खगोलीय दूरी सूर्य और पृथ्वी की औसत दूरी है, जिसको हम क्या बोलते हैं, 15 करोड़ किलोमीटर। हमने हमेशा अक्सर यही पढ़ा है कि जो पृथ्वी की दूरी है वो कितनी है सूर्य से, वो 15 करोड़ किलोमीटर है। लेकिन एग्जैक्ट दूरी कभी कोई नहीं पूछता। उसका रीजन क्या है, क्योंकि उपसौर और अपसौर की जो घटनाएं हैं वो रेगुलर होती रहती हैं। बात करते हैं अयनांत और विषुव की। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको अच्छे से आपको समझना चाहिए। तो इसमें सीधा सीधा हम चलते हैं एक छोटे से डायग्राम की तरफ। ये आपके एनसीईआरटी की बुक से आपका लिया गया है। ये आपने जब एनसीईआरटी की बुक देखी होगी तो निश्चित रूप से आपने इसको पढ़ा भी होगा, है ना। अब अयनांत और विषुव होता क्या है, तो देखो, वे तिथियां जब दिन रात की अवधि में सर्वाधिक अंतर होता है उसको क्या कहा जाता है, अयनांत कहा जाता है। उसको क्या कहा जाता है, अयनांत कहा जाता है। तो एक तो होता है आपका उत्तर अयनांत, एक होता है आपका दक्षिण अयनांत। ऐसी कंडीशन में क्या होगा बच्चों, देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जब हम ध्यान से देखें तो आपकी जो मकर रेखा है, मकर रेखा है, दक्षिण अयनांत की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे इस वक्त सीधी किरणें पड़ रही होंगी और आपके जो कर्क रेखा है यहाँ पे सीधी किरणें नहीं पड़ रही हैं। तो ऐसी परिस्थिति में यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे दिन रात ज़्यादा लंबे हो जाएंगे। यहाँ पे क्या होगा, दिन रात ज़्यादा लंबे हो जाएंगे। और जबकि यहाँ पे आपकी दिन रात ज़्यादा लंबे कैसे होंगे, देखो यहाँ पे दिन ज़्यादा लंबा होने लगेगा, है ना, और दिन ज़्यादा लंबा होने लगेगा और रात छोटी होने लगेंगी। अब 24 घंटे का ही दिन रात होता है तो इसमें क्या हो जाएगा, दिन रात में परिवर्तन जो देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे दिन बड़ा हो जाएगा और रात छोटी हो जाएगी। और यहाँ पे रात हमेशा अंधेरा ज़्यादा वक्त रहेगा और उजाला कम रहेगा, तो मतलब रातें बड़ी हो गई और दिन छोटे हो गए। कहाँ पे, कर्क रेखा पे। तो ऐसी जो स्थिति है क्यों क्रिएट हुई, क्योंकि इस वक्त आपकी जो सूर्य की किरणें हैं वो मकर रेखा पर सीधी पड़ रही होती हैं और कर्क रेखा पर तिरछी पड़ रही होती हैं। तो ऐसी स्थिति को हम क्या बोलते हैं, दक्षिण अयनांत कहते हैं। और जब बिल्कुल सीधी किरणें पड़ती हैं वो स्थिति क्या कहलाती है, 22 दिसंबर को ऐसी स्थिति आती है और इसको हम दक्षिण अयनांत कहते हैं। और इस दिन क्या होता है, इस क्षेत्र में, किस क्षेत्र में, आपकी मकर रेखा के क्षेत्र में आपका दिन सबसे बड़ा होता है। आपका दिन क्या होता है, सबसे बड़ा होगा, है ना। और यहाँ पे मकर रेखा पर। लेकिन जब बात करें कर्क रेखा पर तो यहाँ पे रात सबसे बड़ी होगी। कर्क रेखा पर रात सबसे बड़ी होगी, जबकि मकर रेखा पर दिन सबसे बड़ा होगा। यहीं उत्तर अयनांत की बात करें तो उत्तर अयनांत में क्या होगा? कर्क रेखा पर सीधी किरणें पड़ रही होंगी और मकर रेखा पर नहीं पड़ रही होंगी। तो ऐसी स्थिति में वहाँ पे क्या होगा? वहाँ पे तिरछी किरणें पड़ने लगेंगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? कर्क रेखा में दिन का जो अवधि है वो बढ़ जाएगी और वहीं पे आपकी जो मकर रेखा पे है वहाँ पे रात की अवधि बढ़ जाएगी। ठीक है, वहाँ अंधेरा ज़्यादा टाइम तक रहेगा तो ऐसी परिस्थिति में वहाँ क्या होगा? रात की गतिविधि बढ़ जाएगी, रात की अवधि बढ़ जाएगी। और ये जो सर्वाधिक बड़ी रात जो देखने को मिलती है आपके मकर रेखा में सर्वाधिक बड़ी रात है ना, वो 21 जून को। और कर्क रेखा पर सर्वाधिक बड़ी दिन कौन सा मिलता है? 21 जून को मिलता है। तो ये चीज़ें क्या हैं? ये उत्तर अयनांत के नाम से हम इसको जानते हैं। अच्छा, उत्तर अयनांत जब होता है, कब होता है? आपका शीत ऋतु में देखने को ये मिलता है। कब मिलेगा? शीत ऋतु में देखने को मिलेगा, जबकि दक्षिण गोलार्ध की। और आपके उत्तरी गोलार्ध में बात करें तो उस वक्त क्या होगा? उस वक्त आपको ग्रीष्म ऋतु आपको महसूस होगी। यानी हम, हमारा जो भारत की जो लोकेशन है वो किसके निकट है? कर्क रेखा पर। तो हमें क्या होगा, हम जब कर्क रेखा पर जब सीधी किरणें पड़ रही होंगी तो हमारे दिन क्या होंगे? बड़े होंगे। तो आपने देखा होगा 21 जून के समय यहाँ पे क्या होती है? ग्रीष्म ऋतु होती है। और 21 जून के समय क्या होती है? गर्मी पड़ रही होती है। और वहाँ दिन 21 जून को आपको सबसे लंबा देखने को मिलेगा। वहीं पर दिसंबर में बात करें तो हम कहाँ पे हैं? कर्क रेखा पर। तो कर्क रेखा के पास में होने की वजह से हमारे लिए रात बहुत लंबी होगी, है ना। और यहाँ पे क्या हो रहा होगा? आपकी शीत ऋतु का प्रभाव हमें देखने को मिलेगा। जबकि दक्षिण गोलार्ध में उस वक्त क्या हो रहा होगा? ग्रीष्म ऋतु। यानी आप जब आ, देखते हैं क्रिसमस डे मनाते हैं तो 25 दिसंबर को मनता है, तो जब हम हम तो इसको कब मनाते हैं? शीत ऋतु में मनाते हैं, ठंड के मौसम में मनाते हैं। लेकिन जब ऑस्ट्रेलिया की बात करें जो कि दक्षिण गोलार्ध के क्षेत्र में पड़ता है, तो वहाँ पे क्या है? ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस डे वो मनाते हैं। ठीक है, बात करें विषुव की। विषुव वो स्थिति है जब आपके विषुवत रेखा पर सीधी किरणें पड़ती हैं। जब आपकी विषुवत रेखा पर सीधी किरणें पड़ रही होती हैं तो ऐसी जो स्थिति होती है वो विषुव कहलाती है। वह खगोलीय स्थिति जब सूर्य दक्षिणायन में भूमध्य रेखा पर सीधा लंबवत चमकता है। और ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ये 23 जो सितंबर का टाइम है, 23 सितंबर का जो टाइम है, उस वक्त विषुव रेखा पर ये हो रहा होता है। और आपका क्या होता है, उत्तर अयनांत से दक्षिण अयनांत की तरफ बढ़ रहा होता है। आपकी पृथ्वी की जो स्थिति है उत्तर अयनांत से दक्षिण अयनांत की तरफ बढ़ रही होती है। और यहाँ पे क्या होगा, दिन रात की अवधि समान होगी। चाहे आपका 21 मार्च वाला विषुव हो या फिर आपका 23 सितंबर वाला विषुव हो, दोनों वक्त में ही क्या होगा, दोनों ही वक्त में आपकी जो आपके दिन रात की अवधि है वो समान होगी। वो क्या होगी, समान होगी दोनों ही जगह पे। तो उस वक्त दक्षिण गोलार्ध में 23 सितंबर को दक्षिण गोलार्ध में क्या होगा, वसंत ऋतु होगी, जबकि उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होगी। और इसी के विपरीत जब 21 मार्च के आसपास हम चलते हैं और वहाँ जब विषुव की बात करें तो आपके उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु चल रही होगी, तो आपके दक्षिण गोलार्ध में शरद ऋतु चल रही होगी। ठीक है, तो ये आपने देखा, ये आपका क्या है, ये आपके विषुव और अयनांत के बारे में बात हुई। तो चलिए एक बार नोट्स भी देख लेते हैं। अयनांत क्या है, वे तिथियां जब दिन रात की अवधि में सर्वाधिक अंतर होता है उसे क्या कहा जाता है, अयनांत कहा जाता है। ये आपके दो होते हैं, एक तो ग्रीष्म अयनांत होता है, है ना, एक तो आपका क्या होता है, ग्रीष्म अयनांत होता है, एक आपका शीत अयनांत होता है। उसी तरीके से आपकी विषुव की बात करें तो वे तिथियां जब दोनों गोलार्ध उत्तरी और दक्षिण में दिन रात की अवधि समान होती है, उस वक्त पृथ्वी पर सभी स्थान पर दिन और रात की जो अवधि है वो समान होती है विषुव की परिस्थिति में, और इसी को हम क्या बोलते हैं, विषुव स्थिति बोलते हैं। और विषुव दो प्रकार के हैं, एक वसंत विषुव, एक शरद विषुव। ठीक है, वसंत विषुव की बात थोड़ा सा करें तो 21 मार्च को आपको वसंत विषुव देखने को मिलता है और वह खगोलीय स्थिति जब सूर्य उत्तरायण से भूमध्य रेखा पर सीधा लंबवत चमकता है। वसंत विषुव 21 मार्च को आता है, संपूर्ण पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है। शरद विषुव की बात करें तो खगोलीय स्थिति जब सूर्य के दक्षिणायन से भूमध्य रेखा पर सीधा या लंबवत चमकता है, शरद विषुव कहलाता है। और ये स्थिति कब देखने को मिलती है, 23 सितंबर को देखने को मिलती है। और इस दिन भी संपूर्ण विश्व में दिन और रात की अवधि क्या होती है, समान होती है। फिर बात करें ग्रीष्म अयनांत की, तो वह खगोलीय घटना जब सूर्य कर्क रेखा पर साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर सीधा या लंबवत चमकता है, इसे ग्रीष्म अयनांत कहते हैं। और इसको क्या कहते हैं, कर्क संक्रांति भी कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है, कर्क संक्रांति भी कहा जाता है। उसी प्रकार ग्रीष्म अयनांत जो है या कर्क संक्रांति जो है वो कब आती है, वो आपकी 21 जून को देखने को मिलती है। फिर ग्रीष्म अयनांत के जो प्रभाव हैं तो उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, ग्रीष्म ऋतु होगी, आप जानते हैं, है ना। और दक्षिण गोलार्ध में उस वक्त क्या होगा, शीत ऋतु होगी। और ऐसी स्थिति में दिन सबसे बड़े और रात सबसे छोटी होंगी। और वहीं शीत ऋतु की बात करें तो वहाँ पे आपके क्या होगा, सबसे छोटा दिन और सबसे बड़ी रातें होंगी। क्यों? क्योंकि सूर्य पर सीधी किरणें नहीं पड़ रही होंगी।
तो सूर्य की जब सीधी किरणें जहाँ नहीं पड़ती हैं वहाँ पे अंधेरा ज़्यादा वक्त रहेगा तो वहाँ रातें क्या हो जाएंगी, बड़ी हो जाएंगी। और रातें छोटी कहाँ होंगी, जहाँ दिन बड़ा होगा, जहाँ उजाला ज़्यादा समय रहेगा। तो ऐसी परिस्थिति में जब कर्क रेखा पर सीधी किरणें पड़ती हैं तो यहाँ पे क्या होती है, रात छोटी और दिन बड़े हो जाते हैं। और वहीं मकर रेखा पर ये परिस्थिति विपरीत, इसके रात बड़ी और दिन छोटे होते हैं। ठीक है, फिर बात करें शीत अयनांत की, तो खगोलीय घटना स्थिति जब सूर्य दक्षिण गोलार्ध से मकर रेखा यानी साढ़े तीस डिग्री दक्षिण अक्षांश पर लंबवत या सीधा चमकता है, उसको शीत अयनांत या मकर संक्रांति कहा जाता है। ठीक है, और शीत अयनांत मकर संक्रांति जो है वो आपकी 22 दिसंबर को घटित होती है। ठीक है, और इस दिन क्या होगा, आपके मकर वाले रेखा पे क्या होगा, आपके दिन बड़ा हो जाएगा और रात आपकी छोटी हो जाएगी। दिन आपका बड़ा होगा और रात आपकी छोटी होगी। कर्क रेखा पर क्या होगा, कर्क रेखा पर रात आपकी बड़ी हो जाएंगी ऐसी परिस्थिति में, और दिन कैसा हो जाएगा, दिन आपका छोटा हो जाएगा। दिन आपका क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। ठीक है, तो ये मकर संक्रांति और शीतायनांत के प्रभाव क्या हैं, ये आपके उत्तरी गोलार्ध में ऐसी परिस्थिति में क्या होगा, शीत ऋतु होगी, सबसे छोटे दिन और सबसे बड़ी रातें हो जाएंगी। दक्षिण गोलार्ध में ऐसी स्थिति में क्या होगा, ग्रीष्म ऋतु होगी, सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटी रातें देखने को मिलेंगी। तो बच्चों ये था आपका पृथ्वी की गतियों का चैप्टर, ये होता है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.